Jharkhand में किसान धान की खेती के परंपरागत विधि का उपयोग कर प्रति एकड़ धान की आठ से दस क्विंटल का उत्पादन कर पाते हैं। धान की खेती की पारंपरिक विधि पानी और अन्य संसाधनों का बहुत सेवन करती है। SRI विधि के माध्यम से एक एकड़ में पच्चीस से तीस क्विंटल उपज प्राप्त किया जा सकता है और लागत भी कम होती है। SRI विधि आय में वृद्धि और खाद्य सुरक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है।
दीदी, अभी तो धूप का सीजन आ गया है, एक डेढ़ महीना के बाद हम लोग का धान रोपाई का सीजन आ रहा है, तो आप लोगों ने कुछ सोचा है कि इस बार किस तरह से हम लोग धान रोपेंगे?
हाँ दीदी, सोचे।
प्रणाम दीदी।
प्रणाम होलिका दीदी, आइए आइए आइए, बैठिए हम लोग का पास में थोड़ा।
दीदी, आप लोग यहाँ किस चीज़ का चर्चा कर रहे हैं?
हम लोग इस बार धान की खेती किस तरह से करेंगे उसी का बारे में चर्चा कर रहे थे, ठीक उसी समय आप पहुँच आए यहाँ।
दीदी, आप लोग पारंपरिक विधि से ही ना खेती करना चाहते हैं?
हाँ, हम लोग वैसे ही सोचे हैं।
दीदी, हम दो तीन साल पहले से एक नया तरीका खेती करने का अपनाए हैं, जिसमें लागत भी कम है और खेती में भी लाभ है। क्या आप लोग जानना चाहते हैं?
हाँ हाँ दीदी, क्यों नहीं, अच्छा काम में देरी क्या, बताइए।
दीदी, ये जो धान की खेती का नया विधि है वो उसका नाम है SRI विधि।
हाँ दीदी, इस SRI विधि बोल रहे हैं और हम लोग का जो परंपरागत विधि उस वो क्या चीज़ है, दोनों में क्या अंतर है, थोड़ा बता दीजिए।
दीदी, पहला अंतर ये है कि SRI विधि खेती में सबसे कम बीज लगता है।
कितना लगता है दीदी?
आप लोग पारंपरिक विधि में एक एकड़ ज़मीन में आप लोग कितना देते थे बीज?
दीदी, एक एकड़ ज़मीन में बीस से पच्चीस किलो धान का बीज लगता है।
दीदी, SRI विधि में एक एकड़ ज़मीन में मात्र दो किलो ही बीज लगता है।
क्या दीदी एक एकड़ जमीन में दो किलो बीज में हो जाएगा?
हाँ दीदी, एक एकड़ ज़मीन में दो किलो बीज में हो जाता है, हम करके देखे हैं। दीदी, आप लोग तो ये पहला अंतर समझ लिए, अब दूसरी अंतर है बिचड़ा को खेत में कैसे रोपना है। दीदी, आप लोग पारंपरिक विधि में बिचड़ा को कितना दिन के बाद खेत में रोपाई करते थे?
जी दीदी, हम लोग एक महीना का बाद रोपाई करते हैं। हाँ दीदी, हम लोग बिछड़ा को एक महीना के बाद खेत में रोपते हैं।
दीदी, श्री विधि में जब बिचड़ा आठ से दस दिन का हो जाता है तभी हम लोग खेत में रोपाई करते हैं। दीदी, पारंपरिक विधि में बिचड़ा को एक साथ गुच्छा में लगाते हैं और श्री विधि में अपना नियमित अंतर से रोपते हैं। श्री विधि में बिचड़ा को एक ही स्थान में एक ही रोपते हैं और नियमित अंतराल से रोपाई करते हैं।
दीदी, एक जगह पर एक ही बिचड़ा क्यों लगाते हैं और दूरी क्यों रखते हैं?
ऐसे रोपने से सभी बिचड़ा को बढ़ने में मौका मिलता है और अच्छा विकास होता है।
श्री विधि द्वारा धान की खेती में पहले बीज का उपचार भी किया जाता है और जब बिचड़ा आठ से दस दिन का हो जाए तो उन्हें एक एक करके नियत स्थान पर ही लगाते हैं। ऐसा करने से सभी बिचड़ों को समान रूप से बढ़ने और विकास करने का मौका मिलता है। जबकि परंपरागत विधि में बहुत सारे बिचड़ों को एक साथ एक ही स्थान पर लगाया जाता है और उनके बीच कोई नियत दूरी भी नहीं होती है।
इस विधि में रासायनिक खाद के जगह जैविक खाद का भी प्रयोग कर सकते हैं, जिसे हम लोग का फायदेमंद हो।
अच्छा दीदी, रासायनिक खाद के जगह जैविक खाद डालने से क्या फायदा होगा?
जैविक खाद का प्रयोग करेंगे तो ज़मीन का उर्वरक शक्ति भी बने रहेगा और हम लोग का शरीर में कोई हानि भी ना पहुंचेगा।
दीदी, श्री विधि पद्धति का और पारंपरिक पद्धति का आप अंतर तो बता दिए, लेकिन इससे कुछ फायदा भी है तो बता दीजिए ना।
पहला लाभ है बेहतर उपज, जो पहले का अपेक्षा ज़्यादा उपज होगा।
अच्छा।
दूसरा लाभ है लागत में कमी और बीज का मात्रा कम लग रहा है और मजदूरी भी कम लगता है।
पारंपरिक विधि में पानी का अधिक जरूरत होता था और श्री विधि में कम पानी में भी अच्छा पैदावार होता है। ये तीसरा लाभ है। ये चौथा महत्वपूर्ण लाभ है जो पहले से अधिक आय हुआ।
दीदी, आय अधिक कैसे हुआ?
दीदी, इससे ज़्यादा उपज हुआ और घर में खाने के लिए भी हो गया और बेचने के लिए भी, जिससे हम लोग का आय हुआ।
दीदी, आप तो बहुत अच्छा तरीका बताए हम लोग को। हम लोग इस बार पारंपरिक विधि छोड़ करके श्री विधि पद्धति को ही अपनाएंगे।
मेरा नाम होलिका महतो, मेरा गांव का नाम बरंगा, मेरा समूह का नाम प्रगति स्वयं सहायता समूह। पिछले दो तीन साल पहले से मैं ये विधि करते आ रही हूँ और आप लोग भी ये विधि अपनाइए और फायदा लीजिए। श्री विधि की धान की खेती करने से मेरा उपज भी बढ़ा है और आमदनी भी बढ़ा है।